आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाउ इस question में हमें बोला गए है कि What is the net fluffs of a uniform electric plane through a cube of side 20 cm oriented so that its faces are parallel to the coordinate planes मतलब हमारे पास एक cube है इसकी sides हमें दे रखी है 20 cm तो फ़र हमें cube ट्रॉ कर लेंगे यह हमारा होगया cube अब इसकी planes कैसे oriented है कि हो coordinate planes के parallel है तो अगर यह हमारा plane होगया X, Y, Y यह मैं ऐसी case consider करें इसकी help से हमें question को समझने में asalी हो अब किया करें और इसमें हमें build रखा है कि जो इसकी uniform electric field lines है वो कैसे निकल रहु है parallel निकल रहु है यह ऐसे इसकी field lines निकल रही है और यहां से यह अंदर बुश है इस से अंदर बुश है इस से बाहर निकल रही है टीक है अब यहाँ पर बोल रखा है कि net flux कितना होगा तो net flux क्या होगा net flux इसका हुँ 5 से denote करते हैं of the cube equals to 0 आजएगा अब 0 इसलिए आएगा क्योंकि जितनी feed lines इसमें enter कर रहे हैं because number of feed lines feed lines entering the cube जितनी feed lines cube में enter कर रहे हैं entering the cube equal है with number of feed lines leaving the cube जितनी enter कर रहे हैं उतनी ही leave कर रहे हैं उतनी ही बहार निकल रहे हैं तो इसलिए इस case में जो flux होगा through the cube will be equal to 0 number of feed lines coming outside देख्या थमसे question में यही पूचा गया था net flux क्यूब का कितना होगा अगर हमारे पास एक cube दे रखा है जिसमें उसके faces जो हैं वो parallel है coordinate access के और उसमें uniform electric feed lines जा रहे हैं जितनी feed lines जा रहे हैं उतनी ही बार निकल रहे हैं इस वज़े से जो उसकी flux आजेगा वो 0 आ चाहिए क्लासिक स्ट्वेल से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज जी डाउनलोड करे doubt net आप या WhatsApp कीजे अपने doubts आच चार्सो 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 पर